गुड आप्टरनून, क्लास, अब तक हमने के दिने दो टॉपिक पढ़े हैं, पहला एकाई अंक और दूसरा सुनने होगी संक्या, आज तीसर टॉपिक के स्टार्ट करेंगे, गुरंखंडों की संक्या क्यात करना, हाँ समझ रहा हूँ, गर्मी बहुत पढ़ रही है, कल से या मंदे से, मैं भी अपना लेक्चर सुभए नौया दसवजे तक दे दिया गरूँगा आपको, या तो लाइब या रिकॉर्डेट, जिससे कोई दिक्कर नहीं होगी देखने हैं, सही है, कहानी अच्छी लगी थी कल की, और भी सुनते हैं, एक आद कहानी क्या करें, एक सस्क्राइब कर दिया होगा, और करने हैं कोई दिक्कर नहीं है, दुपारा था होता नहीं है, लाइक कर दिया करो, और एक अच्छा सा कमेंट लिख दिया करो बस और घश्मत करना, बट ये करपाना तो सही, बीडियो दरू पूरा देखना, ज़़नी महनत से हम बनाते हैं, उसी अच्छे से आप देखना आज का टॉपिक क्या है वीटा गुलंखंड से क्या है गुलंखंड गुलंखंड जो टॉपिक है वो टेट सुपार टेट, सी टेट इनके लिए तो मोस्ट इंपोरेंट है हंड्र परसेंट एक कुश्चन आएगा इनके लिए कैसा है मोस्ट इंपोरेंट है और बाकी जो एक्जाम होते हैं उनके लिए इंपोरेंट है असा नहीं कि उनके लिए इंपोरेंट है लेकिन जो टेट का एक्जाम हो उसके लिए तो गुलंखंड क्या है मोस्ट इंपोरेंट टॉपिक है कर तो पढ़ते हैं अब पहले तो हम यह देख लेंगे गुरंखंड में कितने टाइप की कुश्चन पढ़ेंगे पहला जो हम पढ़ेंगे सभी अभाज गुड़न खंड ग्याद करना सभी अभाज गुड़न खंड ग्याद करना यहां गया मैं संक्या दीगे गई होगी और उसके हम केवलो केवल अभाज प्राइम फेक्टर ग्याद करेंगे अगर सब निकाल नेंगे तो उनमें से चाट की केवलो केवल कौन से बताने होंगे प्राइम फैक्टर बताने होंगे उसके लाव कोई दूसरा फैक्टर नहीं बताना अगला देखें नमबर दो सभी गुड़न खंट सभी गुड़न खंटों की संख्या ग्याद करेंगे अब यहां सभी गुड़न खंट ग्याद करेंगे चाहे भाज्य हो चाहे अभाज्य हो चाहे सम हो चाहे बिसम हो इसको मतलब नहीं है किसी भी नंबर के जितने भी गुड़न खंडोंगे वो सारे के सारे हमें ग्याद करने हैं नंबर तीन सभी सम गुड़न खंडोंगी संख्या ग्याद करने यहां क्या है सभी सम जितने सम गुड़न खंडोंगे वो ग्याद करेंगे ना तो बिसम लेंगे ना धाज लेंगे सहे है अगला सभी बिसम गुड़न खंड़ सभी है यहां क्या लेने सभी बिसम गुणनखंडों की संक्या लेनी कैसे गुणनखंडों की बिसम गुणनखंडों की संक्या ग्यात करने अगला जो पॉइंट है नमपर पांच अब देखो सभी आवाज ग्यात करेंगे क्या यात करेंगे योगफल योगफल में पहला सभी गुणनखंडों का योगफल नमबर दो सम गोलन खंड़ों का और नमबर तीन बिसम गोलन खंड़ों का योग पर अब देखो हमें टोटल कितना बढ़ना है सभी अभाज गोलन खंड़ों का योगफल और टोटल को योगफल अभाज गोलन खंड़ों का योगफल गयात करने की जरूरत नहीं है अब देखो आगे बढ़ते हैं और पहला टोपिक लेते हैं सभी अभाज गोलन खंड़ों की संक्या गयात करना ऑभाज गोलन खंड़ों की संक्या गयात करना अब सब्से पहले हम अभाज गोलन खंड़ों की संक्या गयात करना हैंगे हम जितने भी टाइप पढ़ेंगे इसके बाद उन समय अभाज गुरंखन निकालने के बाद ही आगे प्रोसेस करेंगे उससे पहले नहीं कर सकते तो इसलिए हम सबसे पहले क्या करेंगे अभाज गुरंखन निकालेंगे उसके बाद जो प्रोसेस होगी उससे आगे बढ़ें होगे हैं से पहले टाइम लिखते हैं सभी अभाज गोड़न घंड ग्याद करना सभी अब जोगे एक सिंपल दो कुष्ण लेते हैं जैसे कि साथ हमें साथ के गोड़न घंड बताने वो भी कैसे अभाज साथ के सभी अभाज गोड़न घंड तो हम ने लिए शाथ के सभी अभाज गोड़न घंड तो सब से बहले हमने साथ रिखा अब इसमें केवल और केवल अभाज संक्याओं से भाग देंगे भाज संक्याओं से भाग देंगे जरूरत नहीं है तो हमने दो का भाग दिया दो सबसे शुटी अभाज संक्या होती है दो से भाग दिया तीस वार कैंसल हुआ फिर दो से भाग दिया पंदरे बार कैंसल हुआ फिर तीन से भाग दिया पांच बार कैंसल हुआ फिर पांच से भाग दिया एक बार कैंसल हुआ तो यह आ गया हमारा दो सही है की हाथ दो गुणा तीन की हाथ एक गुणा पांच की हाथ एक सीधा सीधा देख लो, दो एक तीन और एक चार, दो की हाथ दो तो दो बार दो आ गया, एक तीन की हाथ एक तीन एक बार आ गया, और पांच की हाथ एक बार, तो दो एक तीन एक चार, साथ के अवाज जोना नों की संगे कित्ती हो जाएगी, चार हो जाएगी वेटा सिंपल स कि संक्या लेते हैं अगर हमसे पूछा जाए चौबेस के हैं हैं तो फिर सम्ने वही किया है चौबेस में दो से भाग दिया बारे वार कैंसल हुआ फिर बारा में दो से दिया छे वार कैंसल हुआ फिर छे में दो से दिया तीन वार कैंसल हुआ फिर तीन में तीन से दिया एक आखित पर घंसी में यह गया हमारा दो की आथ तीन की आथ एक तो यह हो जाएगा तीन और एक कि जाएक जिस चोवेस्ट टोटल गोन अधिते हो जाएगे फटा चार हो जाएंगे जिसक्पने हो जाएंगे जार अब देखो इसमें थोड़ा सा चेंज कोश्चन आता है और ये कोश्चन केवल हो केवल अभाज गुडन घंडों में ही आता है उसके लावा नहीं आता है यानि इस टाइब कोश्चन हमसे केवल जबी पूचा जाएगा जब अभाज गुणन फंडों की संग्या पूची जाएगी तभी इस टाइब कोश्चन पूचा जाएगा इसके अलाबा इस टाइब कोश्चन हमसे नहीं पूचा जाएगा देखो क्या है कोश्चन 15 गयाद 5 गुड़ा 14 गयाद 8 गुड़ा 3 की गयाद 9 कि सभी अभाज गुड़न खंडों की संक्य बता नहीं है सभी 15 गयाद 5 विटा 14 गयाद 8 और 3 की गयाद 9 कि सभी अभाज गुड़न खंड ग्याद करें कि सभी अभाज गुड़न खंड ग्याद करें इस टाल लगा देना important question है सभी है अब देखो इसके सभी हमां अभाज गुरन खंड़ों की संक्या लेनी है तो सभी अभाज गुरन खंडों की संक्या लेनी के लिए हम क्या करेंगे सब से पहले जो factor अभाज नहीं है उन्हें अभाज करेंगे यानि इनके अभाज गुरन खंड करेंगे उसके बाद आगे बढ़ेंगे अब देखो 15 क्या होता भाज यह होता है तो 15 क्या हो जाएगे बिटा 3 गुणा 5 तो 3 की हाथ 15 गुणा sorry 3 की हाथ 5 गुणा 5 की हाथ 5 इंटू 14 को change करेंगे तो क्या हो जाएगा तो 3 की हाथ 5 5 की हाथ 5 2 की हाथ 8 7 की हाथ 8 और 3 की हाथ 9 3, 5, 2, 7, 3 यह सब के सब कैसे हो गए अभाज फेक्टर हो गए इनकी जितनी पावर लगी होगी उतनी तो संक्या होगी यानि 3 कितनी वा लिखा 5 वार फिर प्लस 5 कितनी वार लिखा है 5 वार फिर 2 कितनी वार लिखा है 8 वार फिर 2 कितनी वार लिखा है 8 वार फिर 3 कितनी वार लिखा है 9 वार जोड़ तो 5, 5, 10 18 18 वार 26, 26, 29, 35 तो कुल अभाज जोलन खंड होगी संक्या क्या हो जाएगी 35 हो जाएगी से कुल क्या होगी अगला देखो अगला जो टॉपिक है वो मोस्ट इंपोरेंट पॉइंट है सही है क्या है नंबर दो मोस्ट इंपोरेंट है सही है दूसर टाइब के हमारा मोस्ट इंपोडेंट है ये है सभी गुड़न खंडों की संक्या ग्याद करने तो यहां भी पहले वही कुश्चन लेते हैं सिंपल सा साथ के सभी गुड़न गुड़न खंडों की संक्या ग्याद करना साथ के सभी अब देखो चाहें तो हमारे पास लिखाओ सभी गुड़न खंड और चाहें तो लिखाओ सभी गुड़न खंड बात एक ही होती है कोई दिकत नहीं है चाहे जो पेपर में लिखते आया सभी धनात्मा गुडणखंड, हमें कोई चेंज नहीं करना, सही है, अब देखो, साठ की सभी गुडणखंड हमें लेने हैं, तो एक सिंपल सा तरीका होता सभी गुडणखंड का, हमने ये साठ लिखा, अब देखो, एक का हमने भाग दिया, साथ में, एक का साथ में भाग दो, साथ वार जाएगा फिर हमने दो ले लिया, दो का साथ में भाग दिया, तीस वार गया फिर हमने तीन लिया, तीन का साथ में भाग दिया, सही है, कितनी भाग जाएगा, बीस वार जाएगा फिर हमने 4 लिया, 4 का भाग 60 में दिया, 15 वार गया फिर हमने 5 लिया, 5 का भाग 60 में दिया, 12 वार गया फिर हमने 6 लिया, 6 का भाग 60 में दिया, 10 वार गया 7 का भाग जाएगा 60 में? नहीं जाएगा 8 का नहीं जाएगा, 9 का नहीं जाएगा और 10 अल्रेडी हम ले चुके हैं सही है, 10 हम पहले से ही ले चुके हैं ये इसका सीधा-सीधा तरीका है पहला तरीका है, बड़ा हो अला, फर्स्ट अब देखो, यहां क्या है, इस तरीके में दिक्कत क्या है हमने इसके फैक्टर कर दी है सही है, यानी कुल गुणनखंड बराबर का 12 सही, कुल गुणनखंड कितने होंगे विटा? 12 होंगे एक, दो, तीन, चार, पांच सही, साथ, आट, नौ, दस, गियार, बार सही, टोटल गुणनखंड कितने होंगे? बार हो गए अब देखो इस तरीके से दिक्कत क्या है इस तरीके से दिक्कत यह है कोश्टन जितना बड़ा जाएगा यानि संक्या जितनी बड़ी आएगी कोश्टन उतना बड़ा जला जाएगा सही है अब जितना बड़ा रहेगा फैक्टर करने में उतनी गलती बन सकती है problem गये सब्सेच को सब्सक्राइब सब्सक्राइब पीज है अब गये से करेंगे तो देखो हमने साथ लिया में और सबसे पहले साथ के अभाज़छ करेंगे लान लख ना है सबसे फ़हले 60 करेंगे अभाज एक्ट है साथ की अभाज सेटर हमने किए तो हमने यह क्या कि दो का भाग दिया तीस वार गया है फिर दो का दिया 15 है फिर दो का जा जाएगा नी तीन का le 5 यह फिर पांच का एक है है सही है अब देखो हमने लिख लिया दो की हाथ दो तीन की हाथ एक और पांच की हाथ सही है अब जब हम गुलनखंडों की संक्या जात करेंगे तो हमें बेस यानि जो आधार आए होंगे उनसे कोई मतलब नहीं हो जो गहाते होंगी केवल उनसे ही मतलब होगा और घातों में हम क्या करेंगे जो घाते होती हैं उन्हें 1 प्लस करके लिखते हैं से जो घाते होती हैं उन्हें क्या करते हैं 1 प्लस करके लिखते हैं जैसे यहां 2 की घात 2 है तो हम ले लिखा 2 की घात 2 का 2 ले लिए 2 प्लस 1 इंटू टीन कियात एक है तो हम लेंगे 1 प्लस एक, इंटु, 5 कियात एक है तो हम च्या लेंगे 1 प्लस एक, ये ले लिए हमने, अब देखो हम आगे बढ़े, दो रेक 3, गुणा, एक और एक 2, गुणा, एक और एक 2, तीन दूनी, छेह दूनी, Bear, बार है। और G और G बार है आने च्राइए अब क्यित्व आक्ट बिख्क है अब लिखाने को तो मचय है इसका formula लिखा Her नहीं है। जो है यही formula तो हमें कहा है क्या है जो गहते होती है उन्में क्या करना 1 प्लस करके आगे बढ़ा देगा आया समय यहां तक नोट करें इसके इस तीन सोड ले लेंगे मैं अगला कुष्ण बताता हूँ सिंबल साइक कुष्ण करके दिखाते हैं और एक करते हैं कि देखो आला कुष्ण है कि 210 कि सभी गुड़न घंडों की संध्या ग्याद करें यह क्या है कि कई वार पेपर मां चुका है 210 210 कि 210 क्यों पेपर मां आता है इसके लिए और एक थोड़ी सी बात आएंगे हमने कहीं 210 के सभी गुड़न घंडों की संध्या ग्याद करने है तो 210 लिया 210 में हमने भाग दिया पहले इसके अभाज गुड़न घंड निकालेंगे स्क्यान ज़ती दी गई संक्या के अभाज गुरंखन डी ग्यात करेंगे, तो हमने 210 के अभाज गुरंखन ग्यात की है, अभाज गुरंखन का मतलब है, दी गई संक्या में अभाज संक्याओं से भाग देते रहेंगे, जब तक दो का जाता रहेंगे, जब तक दो से देंगे, जब तीन का जा 2-1, 2 अब समझना गल्टी क्या हो जाती कभी कार कुछ लोगों से सबसे तो नहीं होती सिंपल सी बात है 2-1, 2 एक में भाग जाएगा नहीं तो अगर हमने बहुत है, 2-5-10 तो अब ही हमारा गलत हो गया अब क्या हो गया हमारा गलत अब देखो दो एकन दो एक में भाग जाएगा नी तो भाग टुटी विंदी तो यह पूरा लें में कितना हो जाएगा पांच दो पंजे दस सही बैसे भी देखो 210 का अदा कितना हो एक 105 होगा अब एक 105 में दो का भाग नहीं जाएगा तो तीन का देंगे 3 तीय 9 ओर 3 पंजे 15 अब 35 में 3 का भी नहीं आएगा 5 का आएगा या 7 का आएगा तो 5 छोटा है पहले 5 का देंगे पांश अत्य 35 अब 7 का देंगे 7 Eori 6 तो यह आगए हमारा 2 की हात 1 X 3 की हात 1 X 5 की हात 1 X 7 की हात 1 अब हमें क्या देखना आ है संक्या है कि भी हो इससे कोई मतलाव नहीं है घात देखनी क्या देखनी घाते हैं और वो भी बन प्लस करके लेखना दो की गात एक लेखना तो हमके लेखने एक प्लस एक इंटू एक प्लस एक इंटू एक प्लस एक इंटू एक प्लस एक तो यह जाएगा तुमारा दो की वीटा दोसो सोला आया समझ में देखे हैं अगला जैसा एक सिंपल सा कोश्चन लें आप सभी लोग करके दिखाएं फिर आगे बढ़ते हैं कि असी के सभी गुरनखंडों की संख्या क्याद करें दो असी सभी करनखंडों की संख्या क्याद करें सिंपल सा असी ले लिया दो से भाग देंगे 40 फिर दो से भाग देंगे 20 फिर दो से भाग देंगे 10 फिर दो से देंगे 5 फिर 5 से देंगे 1 से दो से दिये 40, दो से दिये 20, दो से दिये 10, दो से दिये 5 और फिर 5 से देंगे 1, तो यह आगे तुम्हारा 1, 2, 3, 4, 2 की याद 4 इंटू, पांच की याथ एक, तो क्या आप जाएगा, 4 प्लस 1, इंटू, 1 प्लस 1, 4 और एक पांच, एक और एक दो, पांजोनी, 10, कितना आप जाएगा विटा, पांजोनी, 10, कोज दिक करें हाँ तक, अब देखो, अगला टॉपिक लेते हैं, तीसरा पॉइंट, याथ करना, तो सही है, फिर से देखो, मैंने 60 ले लिया, सिख्या ले लिया, 60, या, चेंज कर दो, 60 मतलो, 48 ले लिया मन, अब देखो, 48 के, सभी, सम, गुणन खंडों की संख्या ग्याद कर, अब दो, 48 के सभी सम गुणन खंड लेने हैं, के बलो के लो कैसे गुणन खंड लेने हैं, जो सम होंगे, बिसम से हमें कोई मतला होगा, नहीं होगा, सही है, अब देखो, तो मैंने पहले तो पहले वाले तरीके से किया, अपना फर्स्ट तरीका लिया, क्योंकि हमने क्या देखा, वहाँ तो ठोटल निकल आते थे, चाहे सम हो चाहे बिसम, सम तो दिखाई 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 निए रहे थे, तो कैसे गिन्ती लगाएंगे, तो हमने यहाँ अपने कीए, एक का भाग दिया 48 में, सब फिर दो का देंगे तो 24 बार जाएगा, फिर 3 का देंगे पांच का जाएगा नहीं शह का जाएगे सही है तो अब हमें कैसे बताने है सम बताने है सम बताने थो क्या करेंगे बिशाम हटा देंगे तो देखो एक और ती केवल और केवल दो ही गुणनखंड ऐसे हैं जो कैसे हैं बिसम है बागी सब कैसे है सम एक, दो, तीन, चार, पांग, छए, साथ, आट से तो कुल सम कितने हो जाएंगे कुल सम गुणनखंड बरदर सही है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, तो सम कुल सम कितनी हो जाएंगे विटा, आठ हो जाएंगे, अब फिर वही कंडिसन आई, कि सर ये तरीका तो कैसा है, थोड़ा बड़ा चला जाएगा, अभी अर्टालिस क्या छोटी संक्या थी, तो आसानी से निकाल दिए, लेकिन सबसे पहले दी कही संक्या क्या करेंगे, अभाज जोटन खंड कर देंगे, सभी क्या कर देंगे, अभाज जोटन खंड कर देंगे, सबसे पहले दी कही संक्या के, अभाज जोटन खंड करेंगे, तो हमने क्या किया, तालिस के अभाज जोटन खंड किये, दो से चौबिस का लिखा दो की हाथ एक दो तीन चार दो की हाथ 4 into 3 की हाथ 1 से दो की हाथ 4 into 3 की हाथ 1 अब बेटा हमें कैसे लेने हैं सम गोड़न खंड लेने हैं तो जब सम गोडनखंड लेने होंगे, स्री कैसे लेने होंगे, सम गोडनखंड, तो हम क्या करेंगे, जो दो की गहात होगी, यानि जो सम गोडनखंड होगा, और विसम में केवल केवल दो ही एक ऐसा होता है, जो सम होता है, बाकि कोई भी अभाज में दो ही एक ऐसा होता है, उसके लाब कोई भी अवाज संक्या समसंक्या नहीं होती। तो अब देखो हमारा क्या आजाएगा। जो सम होगा, यानि जो दो की गात होगी, उसमें हम कोई प्लस नहीं करेंगे। से जो 2 की घात होगी उसमें कोई प्लस नहीं करेंगे वो सीधी सीधी लिखी जाएगी और उससे अगला जो होगा जितने भी बिसाम होगे उनमें प्लस करेंगे तो यह 4 तो सीधा-सीधा आजाएगा इंटू 3 का क्या हो जाएगा 1 प्लस 1 साइब है यहाथ तो सीधा सीधा क्या हुआएगा 1 प्लस 1 सही है यह 4 दो सीधा सीधा 4 लिग दिया इंटू 3 किया एक तो 1 प्लस 1 अब भी होजाएगा 4 गुणा 2 बराबर का कुल Shum confident कितने हो जाएंगे अट हो जाएंगें तो simple सी वात है हमें पहले यह निकरना कि पहले इनके कोड़क्ण करें कितने होते हैं total फिरुनमेंसे sum अलग जिने हैं और बि-sum अलग जिने हैं ऐसा करेंगे तो हमारा जादस Requirend time कर्च होने के अलावा भी क्या होगा गल्ती होने के चांस बहुत ज्यादा रहेंगे यहां टाइम भी खर्च ज्यादा नहीं होगा और गल्ती होने की चांस कम रहेंगे एक और कुश्चन करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं सही है देखो कि हमने लिया तुम बता दो क्या लेले असर नहीं बता पाऊगे कोई दिखन नहीं तुम अपने बन से ले ले रहा हूं बता देते तो जादा अच्छा था नहीं तो मेरा कहा माँ तो लेई लूँगा देखें हमने लिया फिर से कोई अच्छी संख्या लेते हैं 420 ज़ादा अच्छी संख्या नहीं हमने लिया 300 300 के सभी सम कुरंखंडों की संख्या इंग तो 300 के सभी सम गुलनखंड लेने के लिए हमने क्या किया 300 के सभी सम गुलनखंड लेने सभी है तो सबसे पहले इसके हमने क्या किये अभाज जोनल्फन किये दो से कैंसिल किया दो एकन दो दो पंजे दस और जीरो फिर दो से कैंसिल किया दो सत्य चौदे और दो पंजे दस फिर तीन से तीन दो नी छे और तीन पंजे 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 फिर 5 से 5 एकन 5 सही है तो क्या आगया हमारा 2 की गाद 2 3 की गाद 1 और 5 की गाद 2 हमने इससे आगे बढ़े तो मने क्या बताया था 2 ये जो 2 है इसकी घात में हमें कोई प्लस नहीं करना तो ये सीधा सीधा आजाएगा 2 इंटू तीन की यात एक है तो क्या हो जाएगा एक प्लस एक, पांच की यात दो है तो क्या हो जाएगा दो प्लस एक, घास से हमें कोई मतलब नहीं हो बस दो की जो घात होगी उससे मतलब होगा, दो की घात में कोई प्लस नहीं करना, वो सीधा का सीधा लिखेंगे, अब दे सबसे पहले हमने क्या है 300 की फैक्टर की है 150 फिर 75 फिर 25 फिर 5 सही है देखो दो एकन दो दो पंजे 10 सही है फिर दो एकसो पिचत्तर का आदा सुरी 150 का आदा पिचत्तर फिर तीन दूनी छह तीन पंजे 15 फिर 5 पंजे 25 आया तक समंगे अब देखो अगला टॉपिक करते हैं तीसरा सुरी चौथा क्या था चौथा टॉपिक सभी बिसम गुनन खंडों की संख्या ग्याद करना से सभी बिसम बिसम देखो टॉपिक नमबर 4 सभी बिसम गुनन खंडों की संख्या ग्याद करना अब तक वेटा हमने क्या था पहले सम लिए पहले अभाज लिए फिर टोटन ले लिए फिर सम ले लिए अब केवलों केवल कैसे लेंगे बिसम तो सिंपल सा कोश्टन लिखते हैं एक सो बीस के सभी विशम गुणन खंडों की संख्या तो एक सो बीस के सभी विशम गुणन खंडों की संख्या लेते हैं तो एक सो बीस के सभी विशम गुणन खंड लेंगे तो फिर वही बात आई किसर आप क्या से गिंती लनाएंगे तो हमने क्या देखा पहले वाला तरीका फिर से अपलाई करते हैं तो पहले वाले तरीके में क्या था एक सो बीस एक से भाग दिया एक सो बीस दो से भाग दिया साथ तीन चौक बारा चार ती अवारा है सही है पाँच एकन पाँच कितने बच गए पांदूनी दस और पांच चौक बीस सही है चै दो नी बारा साथ से जाएगा नी आठ जितने हैं सही साथ का तो जाएगा नी कितनी यह देता है आठ का आठ ही का नाठ और कितनी पुच्छे चार आठ बंजे चालेस नौ का जाएगा नहीं, दस का दे दो दस से बारह बार का लिए फिर क्या आगे लोटके बारह आगया तो देखो कितनी फेक्टर हो गए सही है, एक का देंगे, 120 फिर दो का देंगे, दो से 60 फिर दीन का देंगे, तीन Tschok nearly चार दीने बारह सही है, 15, 24, 25, 12 6 से देंगे 62 नहीं 12, आठ से देंगे 15, 28 120, 9 से जाएगा नहीं सही है, 9 एक नह जाएगा नहीं फिर 10 से देंगे 12 सबस्तों मैं टो एक बिसम दूसरा बिसम तीसरा बिसम और चौथा बिसम कितने हो जाएंगे को कुल बिसम गलंखंड पर बराबर कर चार कर चार जांसे बहुत बाद बड़ा तरीका जाएगा और को शस्टन बढ़ा हो गलती होने कि जादा हो सकते हैं तो हमने कहा किया दूसरा को दूसरा अपना तरीका पुलाई किया सिंपल वाला तो सिंपल वाले तरीके में सबसे पहले क्या करना दीगई संक्या के अभाज करने हैं सबसे पहले दीगई संक्या क्या करने हैं अभाज करने हैं तो दीगई संक्या के हमने पाँच वार और फिर पाँच से एक वार ये आ गए तो हम ने लिखा दो की हाथ तीन गुणा तीन की हाथ-एक गुणा पाँच की हाथ अब दिए क्या से फेक्ट्रल लेने बटा बिसम लेने की जब दिसम लेने है तो सम से हमें कोई मतलब नहीं है. 2 को हम cross कर देंगे और उसके आध आगे बढ़ेंगे. तो 3 की आत 1 है तो हम ने कहा लिखा 1 प्लस 1. इन्टू 5 की आत 1 है तो कहा लिखा 1 प्लस 1. तो जी आगे हमारा 2 गुणा 2 बराबर का 4. तो कुल बिसम गुणा नहीं संक्या कितनी होगी चार होगी एक कोश्चन प्रेक्टिस के लिए देते हैं करके दिखाएंगे सभी लोग तो कि नब्ब्ब्ब्ब्ब के सभी विसम गुणा खंडो होगी संक्या क्या होगी तो देखो 90 के सभी बिसम को नखन लेते हैं तो सभी बिसम को नखन लेते हैं हमने क्या गिया सबसे पहले यह 90 छोटा थोड़ा बड़ा संक्या लेले सही है 450 लेले 450 के सभी बिसम को नखन लेले तो सबसे पहले हम क्या करेंगे इसके अबहाज फेक्टर करेंगे, क्या करेंगे? अबहाज. दो से cancel हो जाएगा, दो दूनी 4 दो दूनी 4 और दो पंजे 10. अब 3 से cancel होगा, 3 सत्ते 21 और 3 पंजे 15. अब पिर ते इस 3 से, 3 दूनी 6 और 3 पंजे 15. फिर पांस से, 5 पंजे 25. और फिर पान से पांच एकन पांच स mismatch 450 की फैक्टर क्या हoming 2 दू दूनी 4 2 दूनी 4 और 2 पंजे 10 फिर 3 से 3 सते 21 भूलजा एक सिसना टीन भूलजे एक 3 पंजे 15 फिर पांच से 5 भूलजे 55 और 5 एकन 5 अब आज फ्रेक्टर हो गए, अब क्या करेंगे, दो की हाथ किराएगा एक, तीन की हाथ दो, और पांच की हाथ, कैसे लेने हैं, विसम, विसम गुडन खंड बरावा, तो ये कैंसल, ये आ जाएगा, तीन की हाथ दो है, तो क्या लेका आएगा, दो प्लस एक, इंटू, दो प्लस एक, तीन उना, तीन, बरावर का, सिटोटल कितने होंगे अब आज फैक्टर, नौ होंगे, सही है, अब ये हम हर प्रकार के गुडन खंड करना सीख कए, अब आज गुडन खंड, कुल गुडन खंड, सम गुडन खंड और बिसम गुडन खंड, कल क्या है इनका अगल जीकशना के शेट चुम कि यह अगले लिक्चान में इनका योगफल ज्याद करेंगे